नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru चानल पर आज हम Picasa JR टाबलेट के बारे में पूरी जान कर लेने वाले है Picasa JR टाबलेट का उमक्यतु प्योग Sivier Fungal Infection याने की गंबिर Fungal Infection की समस्य आदूर करने के लिए क्या आजाता है आई ये इस टाबलेट के बारे में अधिक विस्तार से जनते हैं यह टाबलेट कैसे काम करती है, कहा इस्तेमाल होती है इस टाबलेट के क्या benefit से, क्या side effects से इस टाबलेट से जुड़े सबी सावलों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आकर तक दरूर देखे इंटास फार्मासोटिकल्स कमपनी की 10 टाबलेट की यह श्ट्रिपाप को पास 1000 रुपए में डॉक्टर के परची पर मेडिकल स्टोर्स पर आसाने सिमिल जाएगी बात करते हैं इस टाबलेट में मुझूद कंटेन के बारे में पिकासा जीजार टाबलेट में पोसा कोनाजोल IP 100MG यह कंटेन समाश्ट है इसमें मुझूद पोसा कोनाजोल यह यह एक अंटी फंगल दवा है यह फंगस के विकास को रोगता है और स्कीन इंपेक्शन का इलाद करता है बात करते हैं इस टाबलेट के उज्यस की डॉक्टरी शेकिन की समश्चा में इस्तमाल करते हैं इसका उप्योग फंगल इंपेक्शन की समश्चा दूर करने के लिए किया जाता है और साथी Candidias की समझ्चा, मुव में फंगल इंप्रेक्शन होने की समझ्चा और साथी Mucormycosis याने की Black Phungus की समझ्चा दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस टाबलेट के इस्तमार करते हैं बात करते हैं इस टाबलेट से ओने वाले साइड़ी पेक्टी यदि आपको इस टाबलेट में में जुद कंटेंट से आलर्जी है तो आपको इस आईड़ी पे हो सकते हैं यदि बताये गए इस आईड़ी पेक्स महसूस हो तो तुरों डॉक्टर से संपर करें इस टाबलेट से आपको बुखार, दस्त, जी मिचलाना और उल्टी इस आईड़ी पे हो सकते हैं बात करते हैं इस टाबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या साउधानिया लीनी चाहिए यदि आपको इस टाबलेट में जुद कंटेंश आलर जी है या फिर कोई साइड़ी पेक्स महसूस होते हैं तो इस टाबलेट का इस्तमाल ना करें यदि आपको इवर मेडिशन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर इंपम करें ताकि आपको ओर डॉस चाहा फिर ड्रग इंट्रेक्शन ना हो और साथ यह टाबलेट लेने के बाद ड्राइविंग ना करें बात करते हैं इस टाबलेट के डोस के बारे में आप अपनी समस्या और रेज बता कर इस टाबलेट का डोस आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासेश्चे पूत ले यादरेके दोस्तो हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है इसलिए रोगी की स्तिती रोगी की आयू और अन्यकारणों के आधार पर इस टाबलेट का डोस अलग हो सकता है इसलिए इस टाबलेट का इस्तमाल डॉक्टर के सला के अनुसार करें इसे बिना डॉक्टर के सला